आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारे सामने जो सवाल दे रखा है इसमें बोला है एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यक वर्गमूल में तीन तथा माइनस का वर्गमूल में तीन है। ठीक है, अब देखो इसको सवाल को आगे सरल करते हैं। इसमें शून्यक दे रखे हैं, मान लिया कि कोई द्विघात समीकरण है, द्विघात बहुपद मेरे को निकालना है, तो द्विघात बहुपद का सामान्य रूप होता है x a x square plus b x plus c बराबर, सॉरी बराबर जीरो नहीं आता, इसमें केवल बहुपद है तो समीकरण नहीं लेके चलेंगे। इसमें देखो ये शर्त होती है कि ए का मान कभी भी जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। ए का मान अगर जीरो के बराबर हो गया तो ये कभी भी द्विघात बहुपद रहेगा ही नहीं। ठीक है, अब देखो द्विघात बहुपद निकालने का एक सूत्र अपने पास और होता है। जब मान लिया कि इसके दो मूल है, पहला मूल इसके शून्यक बोल सकते हैं, पहला शून्यक अपने पास अल्फा है, दूसरा शून्यक अपने पास बीटा है। तो दो तरीके होते हैं द्विघात बहुपद निकालने का। पहला तरीका यहाँ पे मैं बता देता हूँ, देखो x माइनस अल्फा गुणा x माइनस बीटा कर देते हैं क्योंकि दोनों शून्यक अपने पास दे रखे हैं। और दूसरा तरीका अपने पास ये होता है कि एक सूत्र होता है एक्स स्क्वायर माइनस शून्यकों का योग, जैसे अल्फा और बीटा मैंने शून्यक माने हैं तो यहाँ पे शून्यकों का योग आ जाएगा, गुणा में एक्स आ जाएगा, प्लस शून्यकों का गुणनफल मतलब अल्फा बीटा। अब देखो इसको आगे गुणा करेंगे ना तो ये इसी के बराबर आएगा, तो ये मैंने किसी भी तरीके से आप निकाल सकते हो। अगर मैं इसमें रखूंगा तो अपने पास आ जाएगा क्या, देखो x माइनस यहाँ पे अल्फा का मान कितना दे रखा है वर्गमूल में तीन, और बीटा का मान कितना दे रखा है, बीटा का मान दे रखा है माइनस का वर्गमूल में तीन। ठीक है, यहाँ पे देखो थोड़ी सी गलती कर दी है, ये वर्गमूल के अंदर माइनस तीन दे रखा है, लेकिन हम सब जानते हैं कि वर्गमूल के अंदर तो ऋणात्मक संख्या आ ही नहीं सकती। ठीक है, तो ये वाला तो गलत हो जाएगा। बीटा हमें दे रखा होता है कि माइनस का वर्गमूल में तीन। ठीक है, अगर काल्पनिक संख्या दे रखी होती है तो उसका कोई मतलब ही नहीं है। यहाँ पे अल्फा का मान ये आ गया और बीटा का मान माइनस वर्गमूल में तीन आएगा। ठीक है, इसके आगे हम सरल करते हैं तो इसमें मान रखेंगे तो x माइनस वर्गमूल में तीन और यहाँ पे x माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, प्लस वर्गमूल में तीन। अब देखो यहाँ पे एक सर्वसमिका लग रही है सीधी सी, a प्लस बी और a माइनस बी वाली, तो ये बराबर होता है a square minus b square मतलब x का वर्ग माइनस बी का वर्ग मतलब वर्गमूल तीन का वर्ग, तो वर्गमूल में तीन का वर्ग मतलब वर्गमूल से वर्ग हट जाएगा तो केवल तीन बच जाएगा। तो ये अपने पास जो है द्विघात बहुपद आ गया इस तरीके से। और हम जो है इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, x minus alpha plus beta करते हैं तो वर्गमूल में तीन और माइनस वर्गमूल में तीन ये आपस में कट जाएंगे और जीरो के बराबर आ जाएगा। यहाँ x से गुणा होगा तो ये पूरा जीरो ही बन जाएगा। प्लस यहाँ पे देखो वर्गमूल में तीन और वर्गमूल में तीन जब गुणा होंगे तो केवल तीन बनेगा, लेकिन किसका, माइनस का, क्योंकि प्लस माइनस गुणा होके माइनस का चिन्ह बनाते हैं, तो माइनस माइनस तीन, ये बनेगा। अब देखो इसको आगे सरल करते हैं तो एक्स स्क्वायर, ये तो पूरा ज़ीरो हो गया, ये प्लस माइनस से गुणा होगा तो माइनस ही बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस तीन। इससे भी अपने पास क्या आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस तीन, ठीक है। तो दोनों तरीके से अपने पास द्विघात बहुपद का मान एक्स स्क्वायर माइनस तीन ही आएगा। अब देखो अगर इसका आ, हम जांच भी करना चाहे तो एक्स स्क्वायर माइनस तीन को ज़ीरो के बराबर करेंगे और आ, हम जो है एक्स का मान निकाल लेंगे, जो एक्स के मान आएंगे वही इसके शून्यक होंगे और जो शून्यक आएंगे वही अपने पास जो पहले माने थे ना वही आ जाएंगे, ठीक है। तो अपने पास ये उत्तर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।